माँ बनना ना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है तो वही घड़ी आजकल मैं महसूस कर रही हूँ। आप लोगों को बताने वाली हूँ कि मुझे कौन सा मंथ चल रहा है और मंथ रिवील ना मम्मी करेंगे। मम्मी, मुझे कौन सा महीना चल रहा है? हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? होप करती हूँ कि सभी लोग बढ़िया होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो आज की वीडियो की स्टार्टिंग हो रही है दिन के दो बजे से। पहाड़ों के मौसम की बात की जाए तो आजकल ना पहाड़ों में डेली धूप आ रही है। दिन के दो बज चुके हैं और पहाड़ों में अभी भी अच्छी से खिलखिलाती वाली धूप है। आज काफ़ी टाइम बाद मैं वीडियो बना रही हूँ। इस बीच में मैं वीडियो नहीं बना पाई। वीडियो नहीं आने का रीज़न ये था कि ट्रेवल से आने के बाद ना मेरी तबीयत ना थोड़ी सी डाउन हो गई थी, मुझे पेन वगैरह हो रहा था, तो इसी रीज़न से मैं व्लॉग नहीं बना पाई। और स्टार्टिंग में जब मैं ट्रैवल करती थी ना मुझे कोई दिक्कत नहीं होती थी, मैं ट्रैवल आराम से करती थी, लेकिन अब धीरे धीरे करके ना मंथ बढ़ रहे हैं और ट्रैवल करने में ना मुझे दिक्कत हो रही है। तो अब से ना मेरा ट्रैवल करना भी बंद हो गया है और मैं अब ना घर के वीडियो आप लोगों को दिखाऊँगी। और घर में भी ना मैं ज़्यादातर वीडियो तो नहीं बना पाऊँगी, लेकिन जितने भी बनाऊँगी ना आप उसे भी ढेर सारा प्यार दीजिएगा। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ना अपना मंथ रिवील करने वाली हूँ कि मुझे इस टाइम पर कौन सा मंथ चल रहा करके, क्योंकि आप लोगों के ना बहुत सारे कमेंट आ रहे कि दी आपको कौन सा मंथ चल रहा करके। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को मेरे मंथ के बारे में भी पता चल जाएगा। आजकल हमें घर पर ना टाइम का पता ही नहीं चलता है, क्योंकि इस बार ना हमारे साथ नमन है और नमन के साथ ना हम लोग बातें करते हैं, खेलते हैं जब, तो कुछ भी पता नहीं चलता कि कब कितने बज चुके हैं करके। आजकल हमें मार्केट से फ्रूट लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और आप लोगों को पता ही है Pregnancy के टाइम पर ना फ्रूट्स वगैरह खाने चाहिए। और आजकल पहाड़ों में ना नीमखुण नीमखुण मतलब कि बहुत ज़्यादा ना माल्टा, संतरा, नींबू लगे रहते हैं। तो हमारे भी नींबू का पेड़ था और संतरे का पेड़ तो आप लोगों ने देख लिया, और नींबू के पेड़ में से ना हम लोगों ने नींबू भी निकाल लिए हैं। तो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ इस बार हमारे नींबू की, नींबू के दाने मतलब कितने हुए हैं करके। वैसे मैंने पेड़ में तो दिखा दिए थे, लेकिन अब तोड़ने के बाद देखो, ये देखो हमारा खजाना। सो गाइस हमारे ना इतने सारे नींबू हो रखे हैं और आप लोगों को ना ये थोड़े ग्रीन ग्रीन भी दिख रहे होंगे, क्योंकि ये अभी अच्छी तरह से ना येलो नहीं हुए हैं। और इन्हें हम लोगों ने पहले इसलिए निकाला ना क्योंकि इस बार ना हम इन वाले नींबू का ना चूक बनाने वाले हैं। नींबू का रस निकालने के बाद उसे अच्छे से पकाते हैं, तब वो थोड़ा सा बनता है। तो पके हुए चूक ना काफ़ी टाइम तक काम आ जाता है, चार पाँच साल भी आप उसका यूज कर सकते हो, कभी ख़राब नहीं होता है। तो हम लोगों ने सोचा है हम लोग वही बनाएंगे। तो मॉर्निंग पे पेड़ में से हम लोगों ने सारे नींबू निकाले हैं और इस बार ना नींबू का टाइम आ चुका है, लेकिन अभी तक हम लोगों ने एक भी दिन ना नींबू नहीं सान रखा है। तो आज हम लोग ना नींबू सानने वाले हैं। तो मैं इसमें से ना थोड़े पीले पीले वाले दाने छांट के ले जाती हूँ। लीजिए, मैंने इतने सारे नींबू में से दो नींबू छांट लिए हैं जो थोड़े पीले हो रखे हैं। बीच में जब मैंने बोला था कि हमारे वहाँ ना नींबू नहीं खाते हैं करके, अब मैं नींबू नहीं खा सकती करके, तो आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आप नींबू खा सकते हो करके। हमारे वहाँ भी खाते हैं, लेकिन जैसे नींबू ना मैं पहले खाती थी, मतलब दो तीन बार भी मैं खा लेती थी, लेकिन अब ना मुझे थोड़ा थोड़ा मिलेगा, ज़्यादा नहीं खाते हैं, इससे बोलते हैं बेबी को प्रॉब्लम होती है। आज तो हम लोग फ़र्स्ट टाइम बना रहे हैं तो आज तो मैं भी खाऊँगी नींबू, क्योंकि मुझे ना बहुत ज़्यादा नींबू खाने जैसी लगी है। और इसके बाद ना अब मुझे नींबू खाने को नहीं मिलेगा, यानी कि थोड़ा सा चखने को मिलेगा, बाकी नहीं मिलेगा, क्योंकि मेरा मंथ भी बढ़ते जा रहा है ना तो जैसे जैसे मंथ बढ़ता है वैसे वैसे प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो जाती है। तो प्रॉब्लम फेस करने से अच्छा है कि पहले से ही ना थोड़ा अपने पे धीरज बना के रखो। तो अपने मुँह पे भी कंट्रोल करूँगी मैं जी पे, लेकिन मुझे ना नींबू सच में काफ़ी ज़्यादा पसंद है। हमारे गाँव साइड सभी लोग अपने पेड़ों से संतरा भी निकालने लग गए हैं। वैसे संतरा निकालने का समय तो नहीं हो रखा है, लेकिन ना बंदरों का आतंक इतना ज़्यादा हो रखा है, पेड़ में से संतरे ना बच ही नहीं रहे हैं। तो सभी लोग ना संतरा निकालने के बाद ना अंदर रख लेंगे। नींबू बनाने के लिए मैंने सारा सामान यहाँ पे इकट्ठा कर लिया है। तो नींबू बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए होते हैं नींबू के दाने, इसके साथ चाहिए होता है नमक। नमक हमने भाँग धनिया का पीस रखा है। वैसे अपनी अपनी चॉइस के सभी लोग डालते हैं, लेकिन पहाड़ों में ना ज़्यादातर भाँग का नमक पसंद करते हैं। और मैंने यहाँ पर गुड़ भी ले लिया है, क्योंकि काफ़ी लोग ना गुड़ में नींबू बनाते हैं और काफ़ी लोग चीनी का यूज़ करते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे ले लिया है दही। तो अब हम लोग ना फटाफट से नींबू बनाते हैं। मैं नींबू छिल रही हूँ तो गोल्डी ना यहीं पर घूम रहा, क्योंकि इसे भी ना नींबू काफ़ी ज़्यादा पसंद है। और गोल्डी भी ना मेरे मायके से आ गया था, इसे परसों ना पापा लेके आ गए थे। नींबू छिलते छिलते मैं यहाँ पे ना नींबू के चिक्कल भी खाने लगी हूँ। भी बचपन में ना मम्मी लोग नींबू बनाते थे और वो नींबू छिलते थे ना, हम लोग ना नींबू के छिक्कल रख लेते थे। और बाद में ना जो नींबू का रस होता है उसके साथ भी ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होते हैं, और ऐसी नमक के साथ खाने में भी ना ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी होते हैं। लेकिन मम्मी लोग डांटते थे, बोलते थे इससे पेट दर्द होती है मत खाया करो करके, तो थोड़ा थोड़ा चोर चोर के खाते थे। लेकिन अब तो हम बड़े हो चुके हैं तो ज़्यादा नहीं खा रहे अब। छिकल निकालने के बाद यहाँ पर मम्मी भी आ चुके हैं और मम्मी भी नींबू बनाने में मेरी हेल्प कर रहे हैं। तो अब हम लोग ना नींबू के छोटे छोटे पीस बनाएँगे, किसे ना आँख में जाने का डर भी रहता है, क्योंकि ये फंस फंस करके इसके पानी ना आँखों में चला जाता है और काफ़ी ज़्यादा मिर्ची भी लगती है। और बचपन में हम लोग ना ऐसा करते थे, नींबू का पीस लेते थे एक ऐसी, फिर ऐसे करते थे, ऐसे करके जहाँ को पानी जाएगा वहाँ तेरी बारात होगी बोलते थे। <laughs> हम सच में मम्मी लोग चूक बनाएँगे, हम यही कितने जो ऐसे करके लेते थे। फिर बोलते थे चंदा की बारात, ऐसे नीचे को जाएगा तो भरारी को बोलते थे, ऊपर को जाएगा मुनार साइड को, ऐसे बोलते थे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, वो एक बचपन का गेम होता है, बाद में जो किस्मत हुई वही होता है ना मम्मी। वो छिलने के बाद इसमें मैंने नमक भी डाल लिया है, गुड़ भी डाल लिया है और साथ में ना थोड़ी सी चीनी भी डाल ली और मम्मी ने ना दही भी डाल दिया है। तो अब इसको ना मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स ना मैं चम्मच से करती, लेकिन ना गुड़ अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा, इसलिए मैं हाथों का यूज़ कर रही हूँ। नींबू बन के रेडी हो चुका है और अब ना इसका बंटवारा करते हैं। नींबू की एक और ख़ास बात है, नींबू बनाने के बाद ना इसे ज़्यादा धूप में भी नहीं रखते, क्योंकि इसका टेस्ट ना उसके बाद कड़वा हो जाता है। ऐसे तो ये खट्टा मीठा हो रहा होगा, लेकिन फिर बाद में कड़वा हो जाता है। तो अब ना मैं भी खा लेती हूँ। अभी धूप भी जाने को है और आजकल छोटे दिन होने की वजह से जैसी धूप जाती है वैसी अंधेरा भी होने लग जाता है। धूप जाने के बाद ना धीरे धीरे करके ठंडा भी होने लग जाता है। नींबू पार्टी करने के बाद यहाँ पर मम्मी फिर से अपने कामों पर लग चुकी है। मम्मी के ना कुछ पुराने कपड़े फटे हुए थे, जो गर्म वाले कपड़े हैं, तो मम्मी उसमें ना डबल सिलाई कर रही है। आप लोगों को बताने वाली कि मुझे कौन सा मंथ चल रहा है और मंथ रिवील ना मम्मी करेंगे। मम्मी मुझे कौन सा महीना चल रहा है?
आठवां।
आठवां। कितना टाइम बचा है अब?
हाँ। बस अब तो एक ही महीना है बीच में।
<laughs> मुझे ना इस टाइम पर आठवां मंथ चल रहा है, वैसे सेवन्थ भी चल रहा है और एट्थ भी चल रहा है। तो आप लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे ना सेवन्थ और एट्थ में करके। सातवां महीना मुझे ना सरकारी महीने के हिसाब से चल रहा है, जो जनवरी फरवरी होते हैं, और आठवां मुझे ना जो चैत बैसाख जेठ आषाढ़ होते हैं ना, पहाड़ी लोग ज़्यादातर चैत बैसाख वाले को ही मानते हैं, तो उस वजह से मुझे आठवां स्टार्ट हो चुका है और सरकारी वाले महीने के हिसाब से मुझे इस टाइम पर सातवां मंथ कंटिन्यू चल रहा है और जल्दी मुझे ना सरकारी वाले के हिसाब से आठवां भी लगने वाला है। तो अब मुझे ना बस थोड़ा सा वेट करना है। वैसे वेट तो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन ऐसा होता है ना कि ज़रूरी नहीं है कि दस महीने में ही हो या नौ महीने में हो। बोलते हैं सातवें महीने के बाद ना किसी को डिलीवरी पहले भी हो जाती है और किसी को बाद में भी ना मम्मी।
हम्म,
सातवें महीने से डर जैसा लगता है ना, तो वही डर मुझे भी लग रहा है अब धीरे धीरे करके।
हाँ।
और आजकल अपना मैं ज़्यादा काम भी नहीं करती हूँ, कुछ नहीं करती हूँ, वेट वगैरह भी नहीं उठाती हूँ, तो अब मुझे ना काफ़ी ज़्यादा संभल के भी रहना है और अपना ख्याल भी रखना है। जब से मुझे सेवन्थ मंथ स्टार्ट हुआ है तब से मेरी ना काफ़ी सारी खाने वाली चीज़ें छूट भी चुकी हैं और काफ़ी ना नई चीज़ें भी जुड़ गई हैं। तो अब मुझे ना ज़्यादातर ना हलवा खाना पड़ता है और हलवा खाने से बोलते हैं लेज फटाती है, यानी कि बच्चे के शरीर में जो वाइट वाइट होता है ना वो कम हो जाता है हलवा खाने से, गर्म वाली चीज़ें खाने से, और बाद में ना पेन वगैरह भी कम होता है और प्रॉब्लम भी कम होती करके। और मट्ठा वगैरह मेरा बंद हो चुका है क्योंकि उसी से ना लेज बनते हैं। मूंगफली भी नहीं खा सकती, अखरोट भी नहीं खा सकती, मट्ठा वगैरह नहीं खा सकती। मतलब बोलते हैं ना माँ बनना ना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है, तो वही घड़ी आजकल मैं महसूस कर रही हूँ। जैसे ही ना खाने पीने की ना बहुत ज़्यादा ध्यान रखने लगी हूँ मैं, तो बाद में तो खाने पीने का और भी ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। मम्मी ने भी रखा होगा ना, सब रखते हैं ना
सभी का हुआ।
सभी का,
हम्म, सबका हुआ।
तभी बोल।
पहाड़ों में सब करते हैं ऐसे ही। नीचे के शहरों में आप पता नहीं क्या करते हैं।
हम्म
यहाँ पहाड़ पहाड़ों में चलता ही है ऐसे।
बारे में चलता है।
ये हाँ ये मत खाओ वो मत खाओ ऐसा मत पहनो ऐसा मत पहनो ठंडा होता है ये ऐसे।
नए कपड़े नहीं पहनते सात महीने से।
हाँ नए कपड़े मत सिलो।
Pregnancy में काफ़ी सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है और उसके बाद बेबी आने के बाद तो ना और भी ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि उसके बाद बेबी का ख्याल भी रखना पड़ता है और ख़ुद का। और अभी खुद का ख्याल रखेंगे तो बेबी का ख्याल ना अभी खुद ही हो जाता है। अभी मैं अभी घर से निकल चुकी हूँ वॉक करने के लिए और आप लोग सोच रहे होंगे वॉक करने ये ऐसे वाले रास्ते पर कहाँ जा रही है करके। तो मैं कभी-कभी ना रोड साइड जाती हूँ वॉक करने के लिए और कभी इस वाले रास्ते पे, क्योंकि रोड रोड तो ना सिंपल सा होता है तो उसमें कुछ होता भी नहीं है, सांस वगैरह भी नहीं फूलती है। लेकिन मैं जब ऐसे वाले रास्ते चढ़ती हूँ ना, हल्की हल्की चढ़ाई और हल्की वो, तो उसमें ना मेरी सांस वगैरह फूलती है और इसी को ना मुझे कंट्रोल भी करना है। तो बीच में मेरी सांस ना काफ़ी ज़्यादा फूलने लगी थी, वो थायराइड की वजह से हो रहा था और पहले से भी ना ऐसे ही होता है। तो कभी-कभी तो वीडियो बनाते बनाते ना मेरे को काफ़ी टाइम मतलब वीडियो बनानी पड़ती थी उसी क्लिप को, क्योंकि बोलते टाइम ना मेरी सांस फूल जाती थी। लेकिन जब से मेडिसिन चली है तो धीरे धीरे करके अब कंट्रोल हो रहा है। और अभी मैं वॉक पा चुकी हूँ और मेरे साथ आए हैं मेरे मिस्टर जी और सामने से गोल्डी भी चला गया है। तो मैं वो लास्ट तक जाऊँगी जहाँ तक गोल्डी है, फिर वहाँ से ना और ऊपर जाऊँगी घर तक। तीन चार राउंड ना ऐसे ही लगाऊँगी और उसके बाद ना फिर शाम के खाने की तैयारी करेंगे। आप लोगों के काफ़ी सारे कमेंट भी आते हैं जो आपके गांव पर ना पोलिया हाउस है उसके अंदर का भी दिखाया करो कभी करके, और क्या वो आपका है करके कमेंट भी आते हैं। तो ये पोलिया हाउस ना हमारा तो नहीं है, लेकिन हमारे गांव में ना एक अंकल जी का ही है और वो अंकल जी ना अभी पोलिया हाउस के अंदर गए हैं, तो हम भी जाते हैं और देखते हैं उन्होंने इस टाइम पे क्या खेती की है। हमारे घर के आगे से जो खेत हैं, जो स्यार हैं, उसमें आधे लोगों ने सरसों की खेती की है और आधे लोगों ने गेहूं की खेती की है। सरसों बोने के बाद ना सरसों भी जम चुका है और गेहूं भी जम चुके हैं। अंकल जी तो ना अभी बगल वाले पोलिया हाउस में है और मैं यहाँ पे देखने लगी हूँ। तो कोई बात नहीं, मैं चोरी थोड़ा ना कर रही हूँ, मैं तो आप लोगों को दिखा रही हूँ। और अंकल जी भी है ना हमारे वीडियोस देखते हैं तो वो देख ही लेंगे मैं यहाँ पे क्या करने आई थी करके। इस वाले पोलिया हाउस में तो लगभग पूरी हरी सब्जी बोई हुई है और हरी सब्जी की खेती भी ना काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो रखी है। पहाड़ी लोगों को तो सबको हरी सब्जी पसंद ही होती है, चाहे वो भात के साथ टपकी बोलो या रात में रोटियों के साथ बोलो। तो इस वाले में तो पूरी हरी सब्जी दिखाई दे रही है। अब चलते हैं बगल वाले पोलिया हाउस पर और देखते हैं अंकल जी ने वहाँ पर क्या बोया हुआ है। यहाँ से ना पानी की आवाज़ भी आ रही है, शायद अंकल ना पौधों में सिंचाई कर रहे हैं। यहाँ क्या बोया है अंकल?
इसमें गोभी है।
आज हमने आपके पोलिया हाउस का टूर कर दिया।
अच्छा।
<laughs> अंकल जी ने इस वाले पोलिया हाउस में ना गोभी की गोभी उगा रखी है, फूल गोभी है ना ये। इस वाले पोलिया हाउस में अंकल जी ने ब्रोकली की खेती की है और साथ में पत्ता गोभी की, और सामने फिर से पपीता के पौधे भी दिख रहे हैं और उस साइड को धनिया मूली वगैरह बो रखी है और पपीता के पौधे यहाँ पे भी हैं और वहाँ पे है टमाटर का पौधा जिस पर ना अभी फूल भी लगे हुए हैं और छोटे छोटे दाने टमाटर के भी लगे हैं। सो गाइस होप करती हूँ कि आप लोगों का डाउट ना आज क्लियर हो गया होगा, क्योंकि आप लोग समझते थे ये पोलिया हाउस हमारा है करके, लेकिन ये पोलिया हाउस ना हमारा नहीं है, ये पोलिया हाउस है अंकल जी का, जिसका कार्यभार ना अंकल जी और आंटी जी संभालते हैं। तो दोनों जने ना यहाँ पर लगे रहते हैं अपने काम में और मतलब ना खाने के लिए भी निकल जाता है और टाइम पास भी हो जाता है अच्छा खासा ना।
हम्म।
क्या क्या होता है?
बस यही सब्ज़ी सारी इसमें अच्छी होती है।
हाँ।
जो भी हम कोशिश करते हैं मतलब थोड़ा मेहनत करनी होती है, थोड़ा बैक्टीरिया वगैरह से बचाना होता है, उसके बाद काफ़ी खाने को मिलता है हमें और अच्छा भी लगता है अपना शुद्ध भोजन और साफ़ सब्ज़ी।
हाँ। अपने
तो यही है बस। मैं भी बस पार्ट टू पे ही करता हूँ, पार्ट वन में अनदर काम करता हूँ, मैं एक घंटा अपना टाइम पास करने के लिए ये काम किया करता हूँ, तो जिससे अपना परिवार के लिए और अपनों लिए और सब्ज़ी वब्जी हो जाती है खाने के लिए, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए।
हम्म, निकल ही जाता है, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए, क्योंकि मार्केट भी दूर है ना सब्जी वगैरह, और मार्केट में भी फ्रेश सब्जी तो मिलती है नहीं, लेकिन पॉली हाउस के अंदर ना फ्रेश सब्जी मिलती है।
हम्म हम्म हम्म।
मैं भी घर पर आ गई हूँ और जाते टाइम तो ना काफ़ी ज़्यादा एनर्जी होती है, लेकिन आते टाइम ना जैसे फ्यूज पटाखा नहीं होता वैसे होता है तो अभी अपने घर की सीढ़ियाँ चढ़ना भी मुश्किल हो जाता है। मेरे घर आने तक यहाँ पर देवरानी जी भी बनाने लग गए हैं चाय, तो ये चाय बनाएंगे और मैं तब तक ना रेस्ट कर लेती हूँ। चलिए जी, अंधेरा भी हो गया है और यहाँ पर देवरानी जी करने लग गए हैं सब्जी की तैयारी और मैं जाके ना आग जला लेती हूँ, क्योंकि जैसे अंधेरा होता है ना वैसे ठंड भी बढ़ने लग जाती है। तो ठंड बढ़ने की वजह से मैंने गर्म कुर्ती के बाहर से स्वेटर भी पहन ली है और सर में ना अभी कपड़ा भी ले लिया है। तो फटाफट से आग जलाते हैं। आग जलाने के बाद अब मेरी तैयारी हो गई है आटा गूंदने की और आज हम लोग बना रहे हैं मडवे की रोटी। प्योर मडवे की रोटी तो हम लोग नहीं बना रहे हैं, हम लोग बना रहे हैं गेहूँ की रोटी, यानी कि उसमें गेहूं का आटा भी मिक्स होगा और मडवे का आटा भी मिक्स होगा और दोनों मिक्स होने के बाद बन जाते हैं गेहूँ। तो पहाड़ी लोग ना ज़्यादातर ना गेहूँ की रोटी खाना पसंद करते हैं। काफ़ी लोग मडवे को नहीं जानते हैं, तो मडवे को ना रागी का आटा भी कहा जाता है और ये सेहत के लिए ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। आप लोगों को ये जो ब्लैक ब्लैक कलर का दिख रहा है ये है मडवे का आटा और जो व्हाइट कलर का दिख रहा है ये है गेहूं का आटा। तो हम इन दोनों आटों को ना एक साथ मिक्स कर देते हैं और उसके बाद ना साथ में गूंथते हैं।
गेहूं का आटा गूंदा, उसके बाद मटुआ का आटा भी गूंदा, फिर गेहूं के आटे का गुंधक बना के उसमें बीच में थोड़ा मटुआ के आटे डालते हैं, फिर उसको लेसू रोट बोलते हैं। लेसू रोट बनाते हैं कोई कोई, हम नहीं बनाते, मैं मेरे को गंदा लगता है वो।
यहाँ भी बनाते हैं? पहले बनाते थे?
हाँ, पहले बनाते थे। फिर वो एक तरफ गेहूं का एक तरफ मटुआ का हो जाता था।
लेसू रोट।
लेसू रोट।
मम्मी बोल रहे थे आज रोटी मैं बनाती हूँ और मम्मी अभी बोल रहे मैं रोटी बनाना भूल गई, हाथ थक रहे हैं मेरे।
आ जाओ रे आ जाओ पहाड़ियों भांगा लूण दगाड़ मटुआ को रोट खा गए गाना कोई।
वाह क्या लाइन बोली मम्मी ने, मजे आ गए लाइन पे।
भांगेरा को डोणो शांत मटुआ को रोट।
खाना भी बन चुका है, तो अब हम सभी लोग ना मिलकर खाना खा लेते हैं और आज की इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं हिनू मिलती हूँ आपको जल्दी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें और अपने ख्याल रखें। आपको भी बाय बाय बोलना है, चलो फिर बाय बाय, जल्दी मिलेंगे। वहाँ देख दो, देख दो, नहीं देखना मेरे को, नहीं देखना। ताती ताती कल्ला हूँ मैं तो बोल।